Hello everyone, I welcome you all to this incredible platform of Learn with Mizu. आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे top 50 MCQs on growth and development. ये आपके SPECIALISATION का जो यूनिट फिफ्थ है उसका ये पहला टॉपिक है, ये फोर्थ गलती से लिखने हुआ है। तो SPECIALISATION यूनिट जो हमारे पास फिफ्थ है उसका पहला टॉपिक है। ये आपके JKSSB female supervisor exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में हम एमसीक्यूज़ भी देखेंगे प्लस कंप्लीट रिवीजन करेंगे इस टॉपिक की कि इसमें क्या-क्या आपको पूछा जा सकता है। ओके, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एक पेन और नोटबुक अपने साथ रखा करें और चीज़ों को नोट किया करें जो मैं एक्स्ट्रा चीज़ें आपको बताता हूँ। बाकी अगर आपने जीके के लेक्चर नहीं हमारे देखे हुए तो आप प्लेलिस्ट में जाएँ और उनको भी देख सकते हैं। कंप्यूटर पे मैंने पाँच, अ, जो वीडियो हैं वो अपलोड किए हैं, वो जीके वाले और जो हमारे पास कंप्यूटर के पोर्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उनको मिस नहीं कर सकते। साइंस के भी तीन चार लेक्चर अपलोड हो चुके हैं, आप जाएँ और देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। चलें हम अपने, अ, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन आज का क्या होने वाला है उसकी बात करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया, according to dash development is concern with growth as well as those change in behaviour which results from environmental situation. Option A Crow and Crow, Albert Cohen, Annie Comte, Charles Cooley. किसके अकॉर्डिंग ये बात कही गई है? तो इनमें से आपने उसका नाम बताना था, सोशियोलॉजिस्ट का नाम। तो अकॉर्डिंग टू अगर हम बात करते हैं क्रो एंड क्रो के according development is concern with growth as well as those change in behaviour which results जो किससे आती हैं, इन्वायरमेंटल सिचुएशन से आती हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। देखें अगर हम बात करते हैं according to Crow and Crow के अकॉर्डिंग बात करें 1965 में development is concern with growth as well as those change in behaviours which results from environmental situation, इतना आपने याद रखना है। और इसी तरह डेवलपमेंट एक ऐसा प्रोसेस है change in growth and capability over time due to the function of both maturation, ये आपने याद रखना है। Okay, and interactions with the environment, ये इनके अकॉर्डिंग ये बातें कही गई हैं। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है तो आप इसको ईजिली कर लेना। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे सेकंड पूछा गया, dash can be defined as an increase in physical size. ठीक है, इंक्रीज इन फिजिकल साइज में या मास में आ जाना increase, often measured in height में आप इसे मेजर कर सकते हैं, वेट में या फिर वॉल्यूम में। ऑप्शन है ग्रोथ, डेवलपमेंट, रिप्रोडक्शन या लाइफ प्रोसेस। तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पे growth. Growth can be defined as an increase in physical size और mass, often measured in height, weight और वॉल्यूम। आपने इतना इसके बारे में याद रखना है। और ग्रोथ की बात जब करते हैं तो ये एक क्वांटिटेटिव चेंज होती है। ठीक है, जब हम बात करते हैं ना ग्रोथ की, ग्रोथ एक क्या है, क्वांटिटेटिव चेंज है। लेकिन जब हम बात करेंगे ना डेवलपमेंट की, तो डेवलपमेंट जो होती है उसमें क्वालिटी भी आती है और क्वांटिटी भी आती है, दोनों चीज़ें देखी जाती हैं। मैं जब डेवलपमेंट की बात कह रहा हूँ, ठीक है, लेकिन इन केस ऑफ मैंने कहा ग्रोथ के केस में ये हमारे पास क्वांटिटेटिव चेंज होती है और ये किसकी वजह से होती है, result of cell division and differentiation की वजह से होती है। Okay, clear.
देखें, आ, आपको मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में इन्फॉर्म किया था कि आज से हम क्या करेंगे, रात के 9 बजे या 9 बजे के बाद मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा व्हाट्सएप ग्रुप में भी कि आपका एक क्विज़ लिया जाएगा, मिनी क्विज़ डेली, जो SPECIALISATION पे बेस होगा और जो आपका पहला सब यूनिट है, पहला टॉपिक है, आज उस पे MCQs होंगे और सिर्फ 10 MCQs हुआ करेंगे। उसमें से आप कितने मार्क्स स्कोर करेंगे वो आपने वहाँ पे कमेंट बॉक्स में बताना है। पहले आप आंसर चूज़ किया करेंगे, फिर मैं आपको आंसर बताया करूँगा। आपने वीडियो को पॉज करना है, फिर आंसर देना है, कॉपी पेंसिल पास रखनी है। आपने ये एनालाइज करना है कि आप कितने क्वेश्चन उसमें से ठीक करेंगे, फिर आपको आइडिया हो जाएगा कि हमारे इतने इतने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं। वहाँ पर आप बिल्कुल सच सच अपने मार्क्स बताया करेंगे, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया, dash refers to change in functional capacities of an organism such as its ability to learn, communicate and adapt to the environment. ये कौन सी चेंज हैं जो फंक्शनल जो हमारे पास कैपेसिटीज ऑफ एन ऑर्गेनिज्म जिसमें आते हैं, जैसे ability to learn, communicate and adapt to the environment, growth, development, both and B, none of these. तो याद रखना इसमें हमारे पास development, development refers to the change in functional capacities of an organisms such as ability to learn, communicate and adapt to the environment. देखिए जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो डेवलपमेंट के बारे में आपने इतना याद रखना है, refers to change in the functional capacities of an organism such as its ability to learn, communicate and adapt to the environment. Okay, उसके बाद आपने याद रखना है कि इट इन्वॉल्व्स, ये इन्वॉल्व्स करता है क्वालिटी, क्वालिटेटिव चेंज, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, that occur as a result of interactions between genetic and environmental factors, जो किसकी वजह से आती हैं, जेनेटिक और इन्वायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से आती हैं। और development is a discontinuous process that occurs in stage and follows a predict, जो हमारे पास प्रेडिक्टेबल पैटर्न। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 आपसे डियर एस्पिरेंट्स पूछा गया है, which of the following are the typical stage of human growth and development. देखिए मैंने क्वेश्चन को इस तरह से फ्रेम किया कि ताकि आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाए कि इसमें आपको पढ़ना क्या था और क्वेश्चन कैसे बनेंगे। आपसे पूछा जा सकता है कि हमारे पास टिपिकल स्टेज क्या है हमारे पास ह्यूमन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, infant, childhood, adolescent, toddler, all of these. तो याद रखना ये सारे के सारे इसके ऑप्शन करेक्ट होने वाले हैं। आपको पता है इन्फेंट भी होता है, चाइल्डहुड स्टेज भी होती है, अडोलेसेंट स्टेज भी होती है, टॉडलर्स भी होते हैं, तो इसका correct answer all of these है। ओके, आगे बात करते हैं, आपसे क्वेश्चन पूछा गया which factor play major role in determining an individual height, weight and other physical characteristics. कौन सा एक ऐसा फैक्टर है जो प्ले करता है रोल किस में, इंडिविजुअल की हाइट में, वेट में या फिर फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स में। जेनेटिक फैक्टर होंगे उसमें, cognitive factor, health and wellness, none of these. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर डियर एस्पिरेंट्स हमारे पास जेनेटिक्स फैक्टर है। जो जेनेटिक्स फैक्टर्स होते हैं उसी की वजह से हमें पता चलता है कि वो इंडिविजुअल की हाइट की बात करें, वेट की बात करें या अदर फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स की बात करें। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने इसको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया, क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं, which stage starts at conception and ends at birth. During this stage the embryo undergoes rapid cell division and differentiation and the major organs and system start to form. देखें इस क्वेश्चन पे आ, आ, बात करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी एक चीज़ समझा दूं, आप उसको नोट भी करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये आपको पीडीएफ में पता नहीं मिलेगी या नहीं जो मैं यहाँ पे बताऊँगा।
देखिए हमारे पास जो डेवलपमेंटल स्टेज होती हैं, सबसे पहले उसमें जो होती है एक एक चीज़ नोट करना, प्री नेटल स्टेज होती है। क्या होती है? प्री नेटल स्टेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दूसरी होती है हमारे पास नियोनेटल, क्या होती है? नियोनेटल। ओके, तीसरी जो होती है वो हमारे पास होती है इन्फेंसी। क्या होती है? इन्फेंसी। पहले इन तीनों की मैं बात कर लेता हूँ। जो हमारे पास प्री नेटल होती है ना, प्री नेटल जो होती है ये फ्रॉम कंसेप्शन टू बर्थ होती है। बर्थ से मतलब ज़ीरो से आप फोर्टी वीक्स के बीच में मान सकते हैं कि जो इस एज के होते हैं ज़ीरो से जो फोर्टी वीक्स के बीच में आते हैं, फ्रॉम कंसेप्शन टू बर्थ के बीच में वो प्री नेटल में आते हैं। नियोनेटल की बात करते हैं ना, ये फ्रॉम बर्थ टू फोर वीक तक आती है। कि कहाँ तक? फ्रॉम बर्थ से लेकर यहाँ पे फोर वीक्स के बीच में नियोनेटल आते हैं। ये पॉइंट याद रखना है। और इन्फेंसी की बात करें तो ये वन मंथ से लेकर हमारे पास ये, ये वन ईयर के बीच में आते हैं, ठीक है। वन मंथ से लेकर वन ईयर के बीच में इन्फेंसी आते हैं। उसके बाद बात करते हैं हमारे पास होती है टोडलरहुड, क्या या टोडलर भी आप कह सकते हैं। टोडलरहुड की जब बात करते हैं तो ये हमारे पास इसमें आते हैं हमारे पास early childhood, sorry from one year से आप मान सकते हैं from one year to three year, ठीक है। ये आप नोट कर ले कर लें, इंपॉर्टेंट होगा आपसे, एग्जैक्टली ऐसे क्वेश्चन बनेगा। उसके बाद टोडलर की बात हो गई, उसके बाद होते हैं प्री स्कूल भी आता है। प्री स्कूल में आपको पता होना चाहिए जो प्री स्कूल में आते हैं उसमें तीन से छः साल के बीच वाले आते हैं, तीन से जो हमारे पास थ्री से सिक्स ईयर वाले। ओके, अगर हम बात करते हैं स्कूल की स्टेज की तो स्कूल में आपको ये भी पता होना चाहिए कि लेट चाइल्डहुड आता है, यानी सिक्स से ट्वेल्व ईयर जो होते हैं वो हमारे पास स्कूल की स्टेज में आते हैं, not pre school नहीं बोल रहा मैं, स्कूल की बात कर रहा हूँ। फिर अडोलोसेंस आते हैं। अडोलोसेंस के बारे में आपने डियर एस्पिरेंट्स ये याद रखना है कि ये बारह से अठारह साल के बीच में आते हैं। क्लियर, इतना आपको पता चल गया होगा। चले क्वेश्चन क्या कह रहा था, इन विच स्टेज, कौन सी स्टेज में ये, which stage starts at conception and ends at birth. अच्छे से स्टेटमेंट को समझे। पूछ रहा है आपसे, कह रहा है कि कौन सी स्टेज जो है वो स्टार्ट होती है कंसेप्शन से और एंड होती है बर्थ, एंड एट बर्थ। और during this stage the embryo undergoes rapid cell division and differentiation. Embryo जो होता है वो अंडरगोज जाता है रैपिड सेल डिवीजन में और डिफ्रेंसिएशन में, and the major organ and system start to form. और जितने भी मेजर आर्गन्स हैं और सिस्टम है वो बनना स्टार्ट होता है। ऑप्शन है prenatal, childhood, adolescent, all of these. तो डियर एस्पिरेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर है प्रीनेटल। मैंने आपको ऑलरेडी अभी समझा दिया था। प्रीनेटल स्टेज जो है तो start at conception and ends at birth. Okay, तो ये आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आगे की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे पूछा गया which stage starts at birth and lasts until the age of two, यानी बर्थ से स्टार्ट हुई और ये टू ईयर तक गई, इस स्टेज की बात कर रहा है। इस स्टेज के दौरान जो बेबी होता है वो लर्न्स टू क्रॉल करना सीख जाता है, चलना, वॉक करना या कम्युनिकेट करना सीख जाता है, या develop a sense of trust and attachment to their primary care giver से। यहाँ पे आपने इसको बताना है इसका क्या आंसर है। प्री नेटल स्टेज में ऐसा होता है, इन्फेंसी स्टेज में होता है, टोडलर स्टेज में होता है, बोथ बी एंड सी। तो डियर एस्पिरेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी।
बोथ बी एंड सी इसका करेक्ट आंसर है। इन्फेंसी स्टेज भी है, टोडलर स्टेज भी है, तो याद रखना। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया which stage starts at the age of 2, यानी ये 2 साल की ईयर में, 2 ईयर की एज में ये स्टार्ट होती है एंड ये रहती कहाँ तक है, 6 ईयर तक। ठीक है, आपने इस स्टेटमेंट को समझना है, यहाँ से क्वेश्चन आएँगे। During this stage the child develops language सीख जो होती है वो सीखता है, सोशल स्किल्स को सीखता है, सेंस ऑफ आइडेंटिटी सीखता है। अर्ली चाइल्डहुड स्टेज है, टोडलर है, अडल्टहुड है या फिर ऑल ऑफ दीज। तो डियर एस्पिरेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर है early childhood stage. Early childhood stage में क्या होता है कि जो हमारे पास starts at the age of 2 and lasts until the age of 6। During this stage, इस स्टेज के दौरान child develops language, social skills and sense of identity. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 की। क्वेश्चन नंबर 9 आपसे पूछा गया यहाँ पे which stage starts at the age of 12 and lasts until the age of 18, यानी 12 स्टेज से ये शुरू स्टार्ट हुई और 18 साल तक चलेगी। और during this stage the individual experiences significant physical, social and emotional changes and develops a sense of identity and autonomy. देखें इसके दौरान जो इंडिविजुअल होता है वो एक्सपीरियंस करता है हमारे पास significant physical, social and emotional changes को और डेवलप करता है sense of identity and autonomy. Childhood stage है, टोडलर है, एडोलोसेंस है, नन ऑफ दीज। तो डियर एस्पिरेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर है adolescence. Okay, option number C, adolescence stage में क्या होता है, this stage starts at the age of 12 and lasts until the age of 18 और during this stage the individual experience significant physical, social and emotional change and develop a sense of identity and autonomy. इस दौरान उसे सोशल, अ, चीज़ों का पता चलता है, इमोशनल चेंजेस उसमें आती हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। इस तरह से आपका ये जो स्टेजेस हैं वो कंप्लीट हो जाएंगी थ्रू MCQs। आपको कहीं से भी क्रैमिंग करने की या इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं, which stage starts at the age of eighteen and last until the end of life. अब क्या कह रहा है, 18 से लेकर जब तक आपकी ज़िंदगी का एंड होता तब तक ये स्टेज चलती रहती है। इस स्टेज के दौरान जो इंडिविजुअल है वो एक्सपीरियंस करता है फिजिकल, सोशल और इमोशनल चेंजेस को and takes on new roles and responsibilities को भी साथ साथ लेके चलता है। Adulthood, infancy, toddler, all of these. तो डियर एस्पिरेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर है अडल्टहुड स्टेज। अडल्टहुड स्टेज में क्या होता है कि starts at the age of 18 and last until the end of life. During this stage the individual experiences physical, social and emotional change and takes on new roles and responsibilities. Okay, question number 11 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 पूछा, 11 पूछा गया what are the biological factors in children development. कौन से बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं चिल्ड्रन डेवलपमेंट में? Genetic influences, brain chemistry, hormone levels, nutrition, all of these. तो डियर एस्पिरेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर है ऑल ऑफ दीज। ये, अ, इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। जितने भी ये बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं ये चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के डेवलपमेंट में रोल प्ले करते हैं। जेनेटिक इन्फ्लुएंस भी है, ब्रेन केमिस्ट्री भी है, हार्मोन लेवल भी है और न्यूट्रिशन भी है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बायोलॉजिकल फैक्टर होते हैं चिल्ड्रन की डेवलपमेंट के लिए। ओके, बायोलॉजिकल फैक्टर्स जो है हमारे पास includes, uh, genetic influences, brain chemistry, Hormone level, nutrition and gender. Here is a closer look at nutrition and gender and how they affect development. तो आपको ये पता होना चाहिए, ये चीज़ें सारी इसके लिए इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया what are the characteristics of biological influence on human growth and behaviour. कौन से ऐसे करैक्टरिस्टिक्स हैं जिनका बायोलॉजिकल इन्फ्लुएंस है ह्यूमन ग्रोथ और बिहेवियर पे? जेनेटिक फैक्टर्स है, ब्रेन फंक्शंस, न्यू, न्यू जो न्यूरो ट्रांसमीटर्स या ऑल ऑफ दीज। तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर भी ऑल ऑफ दीज है, ठीक है। ये सारे के सारे फैक्टर्स जो हैं ये करैक्टरिस्टिक्स है बायोलॉजिकल इन्फ्लुएंस के ह्यूमन ग्रोथ एंड बिहेवियर्स के लिए, चाहे हम जेनेटिक फैक्टर्स की बात करें, ब्रेन, अ, फंक्शंस की बात करें, न्यूरोट्रांसमीटर्स की बात करें, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। These major factors include genetic factors, brain functions, neurotransmitters, the endocrine system and our physical health. ये सारे के सारे इसमें आते हैं। क्लियर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया what is growth according to Hurlock. Hurlock के अकॉर्डिंग ग्रोथ क्या है? Increase in size, acquisition of new features, emotional changes, all of the above. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है ऑल ऑफ द अबोव। जो हरलॉक था उसके अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें थी कि इंक्रीज इन साइज में इंक्रीज होना, एक्विजिशन ऑफ न्यू फीचर्स होना, इमोशनल चेंजेस होना, ये अकॉर्डिंग टू हरलॉक के अकॉर्डिंग था, उसकी थ्योरी के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं what is the main focus of development. जो मेन फोकस होता है डेवलपमेंट का वो क्या होता है? ऑप्शन फिजिकल चेंज होता है, इमोशनल चेंज होता है, qualitative change in, uh, the organisms या चेंज इन वेट। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपने बताना था मेन फोकस डेवलपमेंट का क्या है। तो मेन फोकस जो होता है वो क्वालिटेटिव चेंज होता है in organism. Option number C main focus आपसे पूछा गया था डेवलपमेंट का क्या होता है, तो ये हमारे पास आपने याद रखना है qualitative change in the organism. Clear. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। डियर एस्पिरेंट्स, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया what does adolescence refers to. कि एडोलेसेंस, अ, में यहाँ पूछा गया कि क्या क्या वो रेफर्स करते हैं। The age of toddlers, the developmental transitions between childhood and adulthood, या लेट अडल्टहुड स्टेज, या द चाइल्डहुड स्टेज। ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया इस क्वेश्चन का आंसर है द डेवलपमेंटल जो हमारे पास ट्रांजिशन होता है बिटवीन चाइल्डहुड से लेकर अडल्टहुड के बीच में, तो ये इसको प्रेफर करता है, तो आपने याद रखना है। Okay, the developmental, developmental transition between childhood and adulthood. Okay, question number आगे हम पूछा गया question number 16, what does John Leckie compare child minds to. कि जो जॉन लेकी था उसने कंपेयर किया चाइल्ड माइंड्स को किसके साथ, ब्लैंक स्टेट के साथ, या फिर बुक के साथ, या फिर कंप्यूटर के साथ, या पजल के साथ। तो याद रखना इसने ब्लैंक जो हमारे पास स्टेट है इसके साथ हमारे पास माइंड्स को कंपेयर किया हुआ है जॉन लेकी ने। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ थ्योरीज हैं इसके ऊपर तो उनसे ये क्वेश्चन बनाए गए हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया the two major founders of behaviourism are. Behaviourism के दो मेजर फाउंडर कौन से हैं, एडवर्ड थॉर्नडिके या फिर John Watson, both A and B या नन ऑफ दीज। तो याद रखना the two major founders of behaviourism are, ये हमारे पास एडवर्ड थॉर्नडिके भी है और जॉन वाटसन भी है, तो बोथ ए एंड बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 आपसे पूछा गया which of the Following statement is correct. Question पूछा कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। Growth refers to physical and biological change, yes ये तो ट्रू है। Developmental refers to functional behavioural change, ये भी ठीक है। Learning refers to adapting to environmental conditions, ये भी करेक्ट है। Maturation refers to a transition into an adult like state, ये भी ट्रू है। Regarding some sorts of skill and behaviour. और ई है ऑल आर करेक्ट। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर ले एक एक चीज़ को, तो ऑल आर करेक्ट इसका आंसर आ रहा है। ये सारी की सारी स्टेटमेंट करेक्ट है, ग्रोथ के रिलेटेड, डेवलपमेंट के रिलेटेड, लर्निंग के रिलेटेड, मैचुरेशन के रिलेटेड सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे से यहाँ पे बनाए गए हैं, तो ये आप याद रख सकते हैं। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 पूछा गया, which of the following are important principles of growth and development. कौन से इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के? Principles of association of maturation and learning, B option है द, uh, ऑर्थोजेनेटिक प्रिंसिपल, सी है cephalocaudal principle, the pro, proximodistal principle, all of these. तो याद रखना ये सारे के सारे जो है ये इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है हमारे पास इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के, नोट कर लेना। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया what is the first event of puberty called, कि जो फर्स्ट इवेंट होता है प्यूबरिटी का उसे क्या कहा जाता है? Growth spurt, developmental growth, cognitive development, none of these. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है ग्रोथ स्पर्ट जो है वो हमारे पास फर्स्ट इवेंट होता है प्यूबरिटी का। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया whose theory proposes that individual go through 8 stage of development. किसकी थ्योरी ने ये प्रपोज किया था कि जो इंडिविजुअल है तो 8 स्टेज ऑफ डेवलपमेंट से जाता है और each with its own unique challenge and resolution, और हर एक का अपना ही यूनिक चैलेंज और रेजोल्यूशन होता है। अल्बर्ट कोहन ने कहा ऐसा, जॉर्ज मुर्डक ने, या फिर एरिक्सन, या नन ऑफ दीज। तो याद रखना अकॉर्डिंग टू एरिक्सन थ्योरी के अकॉर्डिंग हमारे पास ये, आ, आंसर था। एरिक्सन थ्योरी प्रपोज करती है कि इंडिविजुअल जो होता है ये go through 8 stage of development each with its own unique challenge and resolution, और understanding these stage can help us better understand ourselves and others and navigate the challenge of life with greater ease. तो ये आपने याद रखना है अकॉर्डिंग टू एरिक्सन थ्योरी के according individual go through 8 stage of development. Okay, फिर पूछा गया what are the 4 stages of Piaget cognitive development. जो पियागेट की थ्योरी थी डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग उसकी कौन सी 4 स्टेजेस हैं? सेंसोरी मीटर स्टेज बर्थ जो, अ, बर्थ से दो, 2 ईयर तक होती है, अ, प्री ऑपरेशनल स्टेज जो 2 से 7 साल होती है, या कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज जो 7 से 11 होती है, या फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज जो ब-, एज, अ, 12 से अप होती है। All of these one of the most important question. तो ऑल ऑफ दीज इसका करेक्ट आंसर है। जो पियागेट कॉग्निटिव डेवलपमेंट था उसके अकॉर्डिंग ये सारे ऑप्शंस जो हैं वो करेक्ट है, तो अब आपने भूलना नहीं है। ओके, अगले क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं। Dash is a development theory which focus on structure aspects which impede the economic growth of developed countries. Structuralism, behavioralism, both and B, none of these. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है structuralism is developmental theory which focuses on structure aspects with, uh, which impede the economic growth of developing countries. तो आपने याद रखना है ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन अगले की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया who is the father of structural theory. Structural theory का फादर कौन है? अ, जो विल्हेल्म, अ, वंडट है, अलाका बासु है, एनरी बेटली है, नन ऑफ दीज। तो याद रखना जो फादर हैं स्ट्रक्चरल थ्योरी के वो विल्हेल्म वंडट है। ओके, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 की। तो आपसे पूछा गया the most prevalent risk of adolescent are. Adolescent जो होते हैं, एडोलेसेंट का मोस्ट प्रिवेलेंट रिस्क क्या होता है? सेक्सुअल रिस्क टेकिंग होता है, injury and violence, both A and B, none of these. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है C, both A and B. Sexual risk taking भी होता है और इंजरी एंड वायोलेंस भी जो है ये मोस्ट प्रिवेलेंट रिस्क है एडोलेसेंट के। अगर हम बात करते हैं most prevalent risk adolescents are sexually risk taking, substance use, injury and violence being the leading cause of death in age 10 से जो हमारे पास 24 ईयर की एज में आते हैं। और मोटर व्हीकल क्रैश जैसे हो गए 30% इसके रिलेटेड आते हैं, ह्यूमिसाइड की 15% एंड सुसाइड 12% केसेस आते हैं। तो ये आपने याद रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया what are the 5 characteristics of adolescence. Adolescence के 5 कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है? Rapid growth both physical and mentally, sexual attraction, cognitive development, interest in new babies and self discovery, all of these. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है ऑल ऑफ दीज। ये 5 के 5 कैरेक्टरिस्टिक्स एडोलेसेंस से बिलोंग करते हैं। Rapid growth both physically and mentally भी है, सेक्सुअल अट्रैक्शंस भी है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी है, interest in new babies and self discovery भी है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया which growth refers to the growth of feelings like love, joy, anger, hate etcetera in an individual, emotional growth, mental growth, social growth, none of these. तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इमोशनल ग्रोथ जो होती है refers to the growth of feelings like love, joy, anger, hate etcetera in an individual. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया dash growth refers to the bodily growth that includes weight, height and other types of development in the body, physical growth, mental growth, social growth, none of this. तो क्वेश्चन से ही आपको समझ आ चुका होगा इस क्वेश्चन का आंसर है physical growth refers to bodily growth that includes weight, height and other types of development in the body. Clear. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया dash growth develops the child mind that helps the child solve problems, make judgement etcetera, mental growth, social growth, physical growth, none of these. तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास मेंटल ग्रोथ जो होती है ये डेवलप्स करती है चाइल्ड माइंड्स को that helps the child solve problems, make judgement etcetera. Okay, question number 30 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 पूछा गया human development index compare countries based on which are the following level of people, health status, per capita income, education level, all of the option are correct. तो याद रखना ऑल ऑफ दीज, ये सारे के सारे ऑप्शन करेक्ट हैं। इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, कंट्री बेस्ड ऑन जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो कंपेयर करता है कंट्री को based on health status, per capita income, educational level. तो याद रखना। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 31, which principle states that development proceeds from simplex to complex. कौन सा प्रिंसिपल स्टेट करता है कि जो डेवलपमेंट है ये प्रोसीड्स करती है सिंपल से कम्प्लेक्स की तरफ? ऑर्थोजेनेटिक प्रिंसिपल कहता है या प्रोक्सिमो डिस्टल प्रिंसिपल या फिर सेफेलो कैजुअल प्रिंसिपल या फिर ग्रोथ प्रिंसिपल। तो याद रखना ऑप्शन नंबर ए जो ऑर्थोजेनेटिक प्रिंसिपल है ये स्टेट करता है that development proceeds from simple to complex. Okay, देखिए अगर आपको हमारे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं वीडियो को लाइक कर दिया करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करो। देखिए आपका वीडियो को लाइक करना आपको ही हेल्प करेगा क्योंकि आपको हमारी फिर वीडियो शो होती रहती है। अगर आप लाइक नहीं करेंगे जो आप नया लेक्चर लाएँगे वो आपको शो भी नहीं करेगा।
ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following is not a developmental stage. Dear aspirants, आपको पूछा गया कि कौन सी इनमें से डेवलपमेंटल स्टेज नहीं है, प्री नेटल, पोस्ट नेटल, एडोलेसेंस या फ्यूजन। तो सामने इसका आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर है फ्यूजन जो है ये एक नॉट ए डेवलपमेंटल स्टेज, ये आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 33 की बात करते हैं। आपसे पूछा गया boys and girls grow in different way during, तो ये किस तरह से डिफरेंट वे है ड्यूरिंग प्यूबर्टी के दौरान, चाइल्डहुड के दौरान, अडल्टहुड के दौरान, ओल्ड एज के दौरान। तो याद रखना इसका आंसर है puberty. Boys and girls grow in different way during puberty, option number A इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Every country and society have its own industries, cultural identity या स्कूल या फिर ऑल ऑफ दीज। तो याद रखना जितने भी कंट्री हैं या सोसाइटी हैं उनका अपना ही क्या होता है, कल्चरल आइडेंटिफाई होता है, identify. Okay, option number B इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 35 की बात करते हैं। Dash begins during pro pre operational stage के दौरान क्या शुरू होता है, walking, language development, crying, tooth development. तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पे लैंग्वेज डेवलपमेंट जो होती है बिगिनिंग इसकी शुरू होती है प्री ऑपरेशनल डेवलपमेंट स्टेज पे। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया what are the responsibilities of an adult. एक अडल्ट की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, to get a job, to get married, to age children या फिर ऑल ऑफ दीज। तो आप सबको पता है कि ये सब सब की सब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं एक अडल्ट की। ओके, क्वेश्चन नंबर 37 की बात करते हैं। आपसे पूछा गया what does old age begin, when does old age begin, sorry 60 year, 40 year, 25 year, 90 year, कि ओल्ड एज कब शुरू होती है। तो ऑप्शन नंबर ए है 60 ईयर से हमारी ओल्ड एज शुरू हो जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया what kind of approach do adolescent have. Adolescent की किस तरह की अप्रोच होती है, आइडियलिस्टिक होती है, रियलिस्टिक होती है, प्रैक्टिकल होती है, ऑप्टिमिस्टिक होती है। तो याद रखना जो हमारे पास एडोलेसेंट की अप्रोच होती है वो हमारे पास आइडियलिस्टिक होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया young people centre their thinking around themself, this is called, कि जो यंग पीपल होते हैं centre their thinking around themself, इसको क्या कहा जाता है, centralism, egocentrism, egoistic, none of these. तो याद रखना young people centre their thinking around themselves, this is called egocentrism. Okay, option number B इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया dash refers to increase in size, height and weight, growth, development, maturation, none of these. Already मैं इस क्वेश्चन को पढ़ा चुका हूँ। Physical growth refers to increase in, uh, size and height. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया process by which the child gains the knowledge and skills needed to function successfully in adult society is called family planning, socialization, growth, development. ऐसा प्रोसेस जिसमें जो चाइल्ड गेन करता है नॉलेज को and skills needed to function successfully in adult societies, उसे सोशलाइजेशन क्या कहा जाता है। Socialization is the process by which the child gains the knowledge and skills needed to function successfully in adult society. Okay, question number 42 की बात करते हैं। आपसे पूछा गया the most important theories related with growth and development are, कौन सी है, फ्रायड, पियागेट, एरिक्सन, बाउले भी। तो इस क्वेश्चन का आंसर है All of these the most important theories related with growth and development, इन सब की थ्योरीज जो हैं वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के रिलेटेड है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। The theory of cognitive development by Jean Piaget the Swiss psychologist suggest that children intelligence undergoes changes as they grow. True है ये स्टेटमेंट या फॉल्स? तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास true. The theory of cognitive development by Jean Piaget the Swiss psychologist suggest that children intelligence undergo changes as they grow, ये स्टेटमेंट ट्रू है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया which theorist is known by his stage of psychosexual development के लिए कौन सा जाना जाता है? Jean Piaget, Erik Erikson, B F Skinner या फिर सिगमोंड फ्रेड। तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number D, Sigmund Freud जो है ये जाने जाते हैं for stage of psychosexual development के लिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 45 की बात करते हैं। According to Erik Erikson the primary focus of the identify versus role confusion stage is developing trust in others, establishing intimacy in relationship, forming a sense of self and identity या फिर अचीविंग इंडस्ट्री एंड कॉम्पिटेंस। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास forming a sense of self and identity. Okay, according to Erik Erikson the primary focus on the identity versus role confusion stage is forming a sense of self and identify. Okay, identity sorry. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Which theory explore the emotional bonds formed between children and their caregivers? Evolutionary psychology, attachment theory, cultural historical theory, socio cultural theory. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है अटैचमेंट थ्योरी जो है ये explore the emotional bonds formed between children and their caregivers. Okay, question number 47 की बात करते हैं। Maturation refers to a transition into an adult like state regarding some sort of skill और बिहेवियर। ट्रू या फॉल्स? तो maturation refers to a transition into an adult like stage regarding some sort of skill और बिहेवियर, तो ये हमारे पास ट्रू है। ओके, क्वेश्चन नंबर 48 की बात करते हैं। आपसे पूछा गया which are the following are the aspects of growth and development, physical, social, emotional, cognitive development, all of these. तो याद रखना हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर ऑल ऑफ दीज है। जो हमारे पास फिजिकल, सोशल या इमोशनल कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, ये एस्पेक्ट्स हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के। ओके, क्वेश्चन नंबर 49 की बात करते हैं। आपसे पूछा गया according to the provisional reports released on 31 March 2011 the Indian population increase to 1.21 billion with a decadal growth of 17.70%, 17.10%, seventeen, 27.70%, none of these. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है 17.10%। ठीक है, according to provisional reports releasing 30 March 2011 the Indian population increase to 1.21 billion with a decadal growth of seventy point seventeen point seventy percent. Okay, याद रखना। लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 50, growth and development of an individual is the product of environment, heredity, heredity and environment, none of these. तो याद रखना जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होती है एक इंडिविजुअल की वो प्रोडक्ट होता है हेरिडिटी और इन्वायरमेंट का। ठीक, ये आपने याद रखना है। इस वीडियो में हमने कितने क्वेश्चन डिस्कस किए, 50 क्वेश्चन डिस्कस किए और कितना टाइम लिया हमने, सिर्फ 27 मिनट हार्डली। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बाकी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए eight four nine two eight eight six one eight पर मैसेज करना, आपको ऐड कर दिया जाएगा। Eight four nine two double eight six one double eight. Okay जी, बाकी अपनी हेल्थ के साथ साथ आपने क्या करना है, अपनी पढ़ाई पे भी फोकस करना है, दोनों चीज़ों को साथ लेके चलना है। Okay, take care of yourself.